हलो फ्रेंड्स नमस्कार दोस्तो आज की इस वीडियो पर मैं आपको एक 108 का बहुत ही सिंपल इन्वर्टर सर्कुट बनाना बताऊंगा जिसे के आप बहुत ही इजली बना सकते हैं इसके लिए आपके पास इस परकार से एक 12 बोल्ट का ट्रंसफर्मर का होना जरूरी है मेरे पास दोस्तो या एक 12 बोल्ट का ट्रंसफर्मर है 12-0-12 का अगर आपके पास 0-12 का ट्रंसफर्मर है तब भी चलेगा तो आपको एक 0-12 का या फिर 12-0-12 का रास्फरमर लेना है इसके लाबा मेरे पास एक पंक्खे का कैपिश्टर है इसका वेलू भी आप देख सकते हैं अब दोस्तो इसके लाबा मेरे पास एक 12 बोल्ट का रिले है जिसे कि मैंने एक खराब इनवर्टर बोर्ट से निकाला हुआ है इसके लाबा मेरे पास दोस्तो यह शौवाट का बल्ब है जिसे कि मैं आपको चला कर दिखाने वाला हूँ मैं किसी प्रकार का मॉस्पेट किसी प्रकार का टानिस्टर यूज नहीं करूँगा केबल दोस्तो इतने ही पार्ट का यूज करके मैं आपको एक सिंपल सा शौवाट का जो इनवर्टा सर्कीट है बनाना बताऊंगा इसके लाबा हमारे पास इस प्रकार से एक होल्डर होना चाहिए और आपको दोस्तो होल्डर पर ये जो दो वायर है आपको इस प्रकार से लगा देना है अब आपको क्या करना है सब से पहले इसे होल्डर का ये जो वायर है इसे ट्रांसफर्मर का यह सेकंडरी है और यह दोस्तो इसका प्राइमरी है जहां कि हम 220 वोट इसे सब्लाई देते हैं तो हमें इसे प्राइमरी वाले पॉइंट पर यह जो होल्डर का दोनों वायर होगा हमें दोस्तो लगा दिना है इस प्रकार से आपको सबसे पहले इस होल्डर का कनेक्शन इस ट्रांसफर्मर पर कल देना है इसके बाद दोस्तो हम केबल दो पॉइंट का यूज करेंगे एक पॉइंट छोड़ देंगे अब हमें यह जो 12 वोल्ट का रिले है इसे लेना है आप दोस्तो इसे इस प्रकार से पकड़ना है इसके बाद आपको इन दोनों ही पॉइंट को यहां आपको जोड़ देना है तो आपको दोस्तो इस प्रकार से जो रिले का दोनों पॉइंट है आपको इस प्रकार से इसका जो कनेक्शन है आपको कर देना है अब इसके अलाबा आपको क्या करना है एक छोटा सा आपको वायर लेना है और आपको इन दोनों पॉइंट को आपको आपस में इस परकार से जमफर कर देना है आपको दोस्ते इस परकार से इन दोनों पॉइंट को जमफर कर देना है इसके बाद आपको कैपिश्टर को लेना है इसके बाद हम इस कैफिस्टर का एक point कोई भी एक point यहाँ solding करेंगे और इसका जो दूसरा वाला point होगा कैफिस्टर का हम दोस्तों यहाँ इस पर इसे solding कर देंगे तो हमारा जो inverter है simple सा जो 100 watt का simple सा inverter है तो दोस्तों बन चुका है अब हम क्या करेंगे कि दो वायर अलग से और लेंगे 12 बोल्ट जो बैटरी है उसका कनेक्शन करने के लिए तो हम दोस्तों एक वायर यह जो ग्रीन वायर है जो कि बैटरी के निगेटिव में जाएगा उसे हम यहां जोड लेते हैं इसके बाद दोस्तों हम इस बीच वाले पॉइंट पर जो रिले का बीच वाला पॉइंट है यहां हम एक वायर जोड लेते हैं जहां कि हम 12 बोल्ट बैटरी का पॉस्टिव वाला जो क्नेक्शन होगा करेंगे तो दोस्तों हमारा सिंपल सा जो इनवर्टर सर्कीट है बन चुका है अब मैं दोस्तों आपको इसे बैटरी से चला कर भी दिखाता हूँ अब दोस्ते मेरे पास यह 12 बोल्ट की बैटरी है दोस्ते बैटरी फूल चुकी है आप देख सकते हैं खराब हो चुकी है इसलिए मैं मेरे पास यह जो सोलर का वायर है तो दोस्तों मैंने इसे सोलर से जोड़ा हुआ है अब मैं आपको 12 बोल्ट सप्लाई देकर इसे चला कर दिखाता हूँ तो हम दोस्तों सबसे पहले क्या करेंगे मेरे पास यह जो 15 बाट का बल्ब है एक 6 बाट का बल्ब है तो दोस्तों मैं आपको सबसे पहले इसे 15 बाट के बल्ब को चला कर दिखाऊंगा इसके बाद आपको मैं 6 बाट का बल्ब भी चला कर दिखाऊंगा अब दोस्तों हम इस Green Wire को यहां बैटरी के इस Negative वाले वाले वार्ट साथ में जोड देंगे अब दोस्तों यह जो बैटरी का Positive वायर है अब दोस्तों हम जैसे ही से टच करेंगे आप बल्ब को देखिएगा आप देख सकते हैं बल्ब हमारा तेजिक सावर में जल रहा है अब दोस्तों मैं आपको 100W की बल्ब को भी चला कर दिखाता हूँ आप देख सकते हैं 100W का बल्ब हमारा जल रहा है आप दोस्तों इस प्रकार्ट से बहुत यी तरीके से इस inverter circuit को बना सकते हैं लेकिन दोस्तों यह जो रीले लगा हुआ है अगर आप इसे जारा देर तक चलाते हैं तो यह जो रीले है गराम होका खराब भी हो सकता है इस बात को बिश्यत ध्यान रखेगा दोस्तों यह एक मिनी प्रोजेक्ट के लिए है अगर आप इसे बनाना चाहते हैं तो बहुत तेजली बना सकते हैं अगर आपको यह जानकारी अच्छा लगा हो वीडियो को लाइक जिरूर करें मिल देने नेश्ट वीडियो पर नमस्कार